हाई दोस्तों आज हम सिखेंगे कॉटन के रूमाल भी ग्लाथ पिंटिंग से नाम कैसे लिखते हैं इसके लिए हमें हमें चाहिए कॉटन का रूमाल दो एक्रेलिक कलर ब्रॉश पेंसिल अब इसमें मैं पेंसिल से अपने पती का नाम लिख रही हूं मैंने रूमाल पें नाम लिख लिया है अब मैं रेड कलर एक प्लेट में ले लूँगी उससे हम नाम लिखेंगे मुझे रेड कलर पसंद था, इसलिए मैंने रेड कलर लिया है, आप कुनसा भी कलर लेकर उससे नाम लिख सकती है, थोड़ा सा पानी मेच कर लेना है इसमें, हमने पेंसिल से ड्रॉ कर लिया है, उस पर ही हमें नाम लिखना है, अब मैं एलो कलर लूंगी और उससे हम बॉर्डरिंग करेंगे मैंने ब्रश ब्रॉट यूज क्या है इसमें आप सौट चुटा सा ब्रश भी यूज कर सकते हैं कर दो पांच मिनिट हो चुके है अब यह सुख गया है यह हो गया हमारा रोमाल तयार थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो य хотел ब्रॉट कि बड़ोमाली मैं वीडियो सो — आप से तॉ Verfügung